Hey guys, this is Techie Gamer, back with another gaming PC build video and this time our budget is around 25,000 रुपीस and we'll be using AMD CPU in our build. इस build से भी आप अच्छी खासी gaming कर सेगेंगे, आजकल की हर एक titles खेल पाएंगे, PUBG को भी आप medium से low settings पे अराम से खेल पाएंगे मतलब इसमें monitor, keyboard, mouse, speaker सब included होंगे, तो चलिए अब बिना वक्त जाएकिए आगे बढ़ते हैं हमारे PC build की तरफ So guys, सबसे पहले बात करते हैं CPU की, मैंने इस build में जो CPU को चूस किया है, वो है AMD की Phenom 2 X6 1090T और यह 45 manometer के architecture best है, और इसका जो base clock है, वो है 3.2 GHz और यह एक hexa core hexa threaded processor है Performance की बात करें तो दोस्तों, यह आज कल के हरे games को बढ़ी आसानी से जेल लेता है यह CPU सपोर्ट करता है एक AN3 platform को और हम इसे खरी देंगे used AliExpress से और इसका price है 6300 रुपीज के आसपास, link description में दिया होगा अब आप सोच रहे होगे कि 66000 में तो Ryzen 3 1200 मिल जाता है, वो भी एक तम brand new तो मैंने इस बिल में एक old CP को क्यो include किया, देखे इसके बहुत सरे reasons है पहला तो है यह कि Ryzen CPUs only AM4 socket को support करता है, मतलब AM4 socket वाली motherboard आपको चाहिए तो इसके लिए आपको खरीदना पड़ेगा एक B320 motherboard और अगर आप थोड़ा बहुत overclocking करना चाहते हो मतलब अगर आप Ryzen खरीदे हो तो जाहिए आप थोड़ा बहुत overclocking तो जरूर करेंगे इसलिए आपको minimum जो चाहिए वो है B350M motherboard इसके लिए आपका motherboard का जो cost है वो पढ़ जाएगा 6000 बजट में नहीं बैठता और दूसरी बात है यह अगर आप Ryzen की full potential को use करना चाहते हो तो जाहिए यह बात है आप DDR4 RAM को ही चूज करोगे जिसके frequency minimum 2400 MHz पे clock तो होगा ही और Ryzen सबसे बहतर utilize करता है single channel memory से dual channel memory को मतलब आपको 4GB के 2 modules RAM के लेने पड़ेंगे तो उसके लिए आपको खरिचने पड़ जाएंगे minimum 7000 से 8000 रुपीज सो हमारा budget जो है वो 25,000 से बहुत ज्यादा ऊपर चला जाता है तो इसलिए मैंने PENOM 2 X61090T को चूज किया क्योंकि इस CPU का price भेले ही खोड़ा ज्यादा हो पर इस CPU जो components यूज करता है उन सब components का price ज्यादा हमें देखने को नहीं किलता है सो 6300 पॉदी CPU अब बात करते हैं motherboard की सो मैंने जैसा पहले कहा था कि ये CPU एक AM3 platform को यूज करता है बत्तब हमें खरीदना पड़ेगा एक AM3 motherboard इस build में हम यूज करेंगे Asus, MSI या Gigabyte का कोई भी AM3 या AM3 Plus platform का motherboard और इसे आपको खरीदना पड़ेगा यूज वैसे चाहें को आप new भी खरीद सकते हैं इसका price आपको 3000-3500 के अंदर मिल जाएगा पर एने budget के अंदर रहने के लिए इसे यूज बाई करना सही समझा सो आप इसे OLX quicker कहीं से भी used खरीद सकते हैं 2000 रूपी के आसपास आपको मिल जाएगा बस खरीदते वक्त, make sure that the seller used a decent branded power supply like Corsair, Cooler Master, Antic, Circle, etc. अब बात करते हैं RAM की, हम इस build में जो CPU को यूज कर रहे हैं वो 1600 MHz की RAM को यूज कर सकता है सो हम 1600 MHz की RAM खड़ी देंगे हम इस build में जो RAM को include करने वाले हैं वो है Clisray का 4GB की 1600 MHz का module जिससे आप overclock भी कर सकते हैं अब आप सोच रहे होंगे कि मैंने जो brand इसमें बताया Clisray इसके बारे में तो किसी ने नहीं सुना तो फिर मैंने कहा से इस build में इसको include कर दिया मैं आपको बताता हूँ ये जो brand है Clisray ये एक वक्त बर Kingston के लिए memory manufacture करता था मतलब Kingston के जो RAM है वो Clisray ही manufacture करता था पर बाद में Kingston जो है खुद ही अपने RAM को manufacture करने लगे सो Clisray भी अपने खुद का brand बना चुका है RAMS का और सबसे बड़ी बात है ये कि आपको एक decent सा RAM मिल जा रहा है और वो भी बहुती बहुती cheap price में दोस्तो 4GB DDR3 1600 MHz की एक module की price आपको पढ़ जाएगा 980 रुपीज जी हाँ दोस्तो 980 रुपीज में आपको एक 4GB RAM का module मिल रहा है और हम इस बिल्ड में यूज़ करने वाले हैं 2 4GB की module सो आपको spend करने पड़ेंगे 1960 रुपे इसे हम खड़ी देंगे एकदम brand new AliExpress से लिंक आपको description में मिल दी जाएगा So 1960 रुपीज 4H RAMS बात करते हैं हमारे बिल्ड की GPU की So दोस्तो मैंने इस बिल्ड के लिए चूस किया है एक बहुती powerful entry level graphic card जो आपको बड़े ही आसानी से decent gaming करवा देगा Even आप PUBG PC भी खेल सकोगे Low या Medium settings पे और आपको भी जाएगा minimum 40 से लिके 50 अप्पेस तक वो भी 1080p की resolution के साथ और अगर आप इसमे 720p gaming करेंगे तो आप बहुती बहतर performance इससे पा सकते हैं So हम इस बिल्ड में include करने वाले हैं GTX 750 Ti 2GB की GDDR5 VRAM वाला version इसे हम खरीदेंगे used AliExpress से इसका price जो है आपको पर जाएगा 4,500 रुपीज के आसपास So 4,500 रुपीज फोरा GPU प्रोड़क की लिंक आपको description में मिल जाएगा अब बात करते हैं हमारे storage की So इस बिल्ड में guys मैं एक 1TB की hard drive को include करने वाला था बट actual में हुआ ये कि इसका जो price है वो हमारे budget से थोड़ा बहुत ऊपर चला जा रहा था इसलिए guys मैंने इस बिल्ड के लिए एक 500GB की hard drive पो include किया है वैसे आपके पास तो choice रहता ही है कि आप बात में पैसे वैसे जोर के एक 500GB या 1TB की hard drive ले सकें So हम खरी देंगे Western Digital Blue या Sea Game Veracuda की तरफ से एक 500GB की used hard drive जो कि आपको बड़ी आसनी से OLX या quicker पे 12 रुपे के आसपास मिल जाएगा वैसे देखा जाए तो 500GB भी एक decent से storage है बात में आपका option तो रहता ही है अपने storage को upgrade करने का और मैं आपको बता दूँ कि अगर आप WD की hard drive को purchase करने जा रहे हैं तो make sure करना कि WD blue ही आप खरी दें क्योंकि WD का green जो hard drive है वो उतना fast नहीं है so 1200 रुपीज फोड़ा hard drive अब PSU की बात करें तो दोस्तों इस build में भी बहुत ज़्यादा power requirement नहीं है पिछले वाले build के तरह हम इस build में भी use करेंगे circle का 400 watt का PSU जो की हम एक्तम blend new खरी देंगे Amazon से और इसका price आपको पर जाएगा 830 रुपीज so 830 रुपीज for the PSU link आपको description में मिल जाएगा अब दोस्तों मैं इस build में include करने जा रहा हूँ एक optical drive को उन बंदों के लिए जिने एक optical drive की सथ जरूरत है so हम इस build में include करेंगे LG की या ASUS की एक optical drive जिसे हम purchase करेंगे एक देम न्यू Amazon से और इसका price आपको पर जाएगा 1000 रुपीज के आसपास so 1000 रुपीज for our optical drive और इसका link आपको description में मिल जाएगा cabinet की बात करेंगे तो दोस्तों हम इस build में कोई gaming cabinet को afford नहीं कर सकते हैं हम खरी देंगे 1000 रुपे के अंदर कोई भी cabinet बस आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि उसका airflow जो है वो बड़िया रहे आप used market को भी check out कर सकते हैं उसमें शायद आपको एक बड़िया सा deal मिल भी जाए पर मैं आपको दुबारा बता दू के cabinet खरीदते वक्त आपको airflow के दरफ ध्यान देना पड़ेगा so 1000 रुपीज फोरा cabinet अब बात करते हैं हमारे display यानी monitor की so हम इस build में यूज़ करेंगे LG की 19M38A 18.5 इंच की monitor और इसका जो max resolution है वो है 1366 by 768 pixels ये एक TN panel वाला monitor है और इसके अंदर आपको मिलता है 5 milliseconds का response time जो कि Android level gaming के लिए बहुत ही बढ़िया है और इसका जो refresh rate है वो है 60 Hz बट आप इसको 75 Hz तक overclock ज़रूर कर सकते हैं इसे दोस्तों हम खरीदेंगे brand new flip card से और इसका price आपको पढ़ जाएगा 4000 रुपीज के आसपास so 4000 रुपीज for our monitor लिंक आपको description में मिल जाएगा अब बात करते हैं keyboard की इस बिल्ड में मैंने choose किया है product की KB207S करके keyboard है इसे और इसे हम खरीदेंगे brand new flip card से और इसका price आपको पढ़ जाएगा 270 रुपे के आसपास so 270 रुपे हमारे keyboard के लिए product की link आपको description में मिल जाएगा अब अगर बात करें mouse की तो जाहिर से बात है हम इस बिल्ड में कोई gaming mouse को include नहीं करने वाले क्योंकि हमारा budget उतना नहीं है कि हमें gaming mouse को afford कर सकें so हमें कोई भी थोड़ा बहुत branded mouse खरी देंगे retail से और हमारे mouse के लिए मैंने budget रखा है 200 रुपीज so 200 रुपीज for the mouse which you are gonna buy from retail अब बात करते हैं speakers की so दोस्तों मैंने इस बिल्ड में choose किया है Intex की IT850U ये एक 2.1 sound system है और इसे अब बात करोगे brand new Amazon से और इसका price अब को पढ़ जाएगा 700 रुपीज के आसपास so 700 रुपीज for our speakers the link will also be given in the description so you don't have to freak out अब यार मैं बार बार इसे include करना क्यों भूल जाता हूँ actually I forgot I was using a used CPU in this build so हमें चाहिए एक CPU heat sink और मैंने include किया है इस build के लिए Antec की CPU heat sink जो की compromise में रहते हुए भी एक बहुती बड़िया performance आपको दे देता है इसके base पे आपको देखने मिल जाएंगे two proper heat pipes जो बड़ी एच्छी तरह के से heat dissipate कर सकता है इसकी सबसे बड़ी बात है ये कि इसमें जो fan आपको लगा हुआ मिलता है वो एक LED fan है जी हाँ दोस्तों इसमें आपको मिल जाता है LED fan जो की इस price point में काफी चौका देने वाली बात है हम इस CPU heat sink को खड़ी देंगे Amazon से एकदम brand new और इसका price आपको पढ़ जाएगा 8.55 रूपीस से लेके 8.60 रूपीस के अंदर है ना guys एकदम चौका देने वाली बात इस build में किये यह हुए सारे products के link description में मिल जाएगा So guys इसी के साथ complete होता है हमारा budget AMD gaming PC build और सारे के सारे components मिलाके आपका total price जो है 24,822 रूपीस इस build से आप दोस्तों gaming और editing दोनों कर पाएंगे So guys इस video को like करना और अपने दोस्तों के साथ share करना बिल्कुल ना भूलिए और अगर आप मेठे channel पे नए आ गये है तो subscribe करके जरूर जाना क्योंकि मैं लाता रहूँगा ऐसे ही PC और gaming related contents जो की बहुत ही interesting होने वाले है और अगर subscribe कर दिया हो तो बाजू में bell icon को भी प्रेस कर लेना उससे होगा ये कि मैं जब भी नए वीडियो डालू तो आपको notification मिल जाएगी सबसे पहले so guys मिलते हैं फिर अगले वीडियो में तब तक के लिए take care and game on क्वाइब बाज़ में जाएब झालू